चलो भाई स्टूडेंट्स फटाफट तीन नंबर पक्के करो, ठीक है? अगर कंपैरेटिव बैलेंस शीट का क्वेश्चन आपके पास एग्जाम में आ जाए तो कुछ नहीं करना, फॉर्मूला देखो, आपको इस तरीके से बैलेंस शीट दे रखी होगी, ठीक है? आप देखें भी पीछे पढ़ेंगे ध्यान से कि बैलेंस शीट कैसे बनती है, क्या फॉर्मेट है, इस तरीके से उन्होंने आपको बैलेंस शीट दी होगी। अब क्या करना है, ठीक है? अब देखें ये क्या है मेरे पास, इसकी कंपैरेटिव बैलेंस शीट का एक फॉर्मेट है, ठीक है? आपने क्या देखना है, सेम उसी फॉर्म में equity and liability, share holder fund, share capital, reserve and surplus, current liability, सब कुछ इसी फॉर्म में रखना है, ठीक है। अब ये जो 2021 वाला इधर दे रखा है, ठीक है, उसको उठा के यहाँ लिखना है और 20 वाले को यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि हमने क्या करना है, कंपेयर करना है। क्या करना है, कंपेयर। कंपैरेटिव मतलब कंपेयर करना, ठीक है, कंपैरेटिव मीन्स कंपेयर करना। उसके बीच में हिंदी में क्या कहें इसको, छोड़ो हिंदी में कुछ भी कहें, ठीक है, कंपेयर करना। तो देखिए ध्यान से, अपना फॉर्मूला क्या रखना है, डी, डी, डी के लिए क्या निकालना है, D is equal to C upon A into hundred, C upon A into hundred, सिर्फ ये फॉर्मूला मगअप कर लो। लेकिन सी कैसे निकलेगा, B minus A, B minus A का मतलब जो करंट ईयर का जो अमाउंट बैलेंस शीट है वो क्या है मेरे लिए, अमाउंट जो आए हैं वो क्या है, बी है, और जो प्रीवियस ईयर का है वो क्या है, ए है। तो बी में से ए को माइनस करना है, बी में से ए को माइनस, बी में से ए को माइनस। तो बी में से ए को माइनस करेंगे तो थ्री लाख में से टू लाख गया तो कितना बचा, एब्सोल्यूट चेंज कितना हुआ, वन लाख रुपीस का। सीधी सी बात, कितने का चेंज हुआ, वन लाख रुपीस का। अब देखें ध्यान से, एब्सोल्यूट चेंज कितना आया भाई, पिछले साल मेरे पास शेयर कैपिटल जो था वो था पास्ट ईयर में टू लाख और अब कितना है थ्री लाख, तो चेंज कितना हुआ वन लाख, तो इसका चेंज फिफ्टी परसेंट। ये कैसे पता लगाया सर आपने, तो कुछ नहीं करना, जो एब्सोल्यूट चेंज है, एब्सोल्यूट चेंज कितना है वन लाख, एब्सोल्यूट चेंज कितना है वन लाख, और जो क्या था ए, ए मतलब प्रीवियस ईयर, ए कितना था टू लाख। बोलो समझ आती है बात, इंटू क्या कर दो हंड्रेड, लो जी फिफ्टी परसेंट आ गया अपने आप। बोलो हाँ, बोलो हाँ, हाँ जी। सीधा सा फॉर्मूला है कि 2020 वाली जो बैलेंस शीट है का अमाउंट है उसको यहाँ लिख दो, 2021 वाले को यहाँ लिख दो, एब्सोल्यूट चेंज पता करना है कितना परिवर्तन हुआ है, जब भी तो कंपेयर करेंगे, जब भी तो इसका नाम है क्या, कंपैरेटिव बैलेंस शीट। देखो हम लोग कंपेयर करते हैं, जब जो हम लोग शेयर्स वगैरह खरीदने जाएं तो पता करेंगे कि भाई पिछले साल इनकी लाइबिलिटीज़ बढ़ गई थी या क्या लाइबिलिटी कम हुई थी क्या, बात समझ में आ रही है, ठीक है। क्या एसेट बढ़ी है इनके पास इस बार, कहीं डेटर तो नहीं डेटर कहीं क्रेडिटर तो नहीं बढ़ गए, लाइबिलिटीज और तो नहीं बढ़ गई हैं। तो क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे पिछले वर्षों से। बात समझ में आ रही है। तो देखें यहाँ कितना हो गया वन लाख और ये कितना हो गया फिफ्टी परसेंट, सीधा सीधा। अब देखो यहाँ कितने का था दो लाख का, रिजर्व एंड सरप्लस फिर दो लाख का है, तो नो चेंज, कुछ नहीं करना, जहां कुछ नहीं है तो कुछ नहीं करना, छोड़ दो। फिर क्या बोलता है, ये कितना है फोर्टी थाउजेंड और ये कितना है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, तो चेंज कितना है, एब्सोल्यूट चेंज, एब्सोल्यूट चेंज बोलो कितना है वन ट्वेंटी। अब देखो वन ट्वेंटी अगर मेरे पास है का चेंज हुआ, बेस ईयर कितना था फोर्टी थाउजेंड, यानी ये ना ना 2020 का बेस ईयर, यानी ए इंटू क्या कर दो हंड्रेड, कितना आ गया थ्री हंड्रेड परसेंट, खत्म हो गई बात। हीरा जी बोलो हाँ, समझ आती है बात, कुछ नहीं करना, सीधा सीधा फॉर्मूला लगाना है, थोड़ी सी कैलकुलेशन है। फिर क्या बोला है यहाँ पर देखो नेक्स्ट क्या है, ट्रेड पेबल्स कितने के सिक्सटी थाउजेंड के कितने के होगा वन लाख, चेंज कितना फोर्टी थाउजेंड का, डिफरेंस वही फॉर्मूला लगाओ, चालीस हज़ार ऊपर सिक्सटी नीचे इंटू हंड्रेड, आंसर खत्म होगी बात। अब क्या करो, अब कई बच्चे क्या करते हैं इन्हीं का टोटल करके यहाँ धप्पा कर देते हैं, नहीं ऐसा नहीं करना है, ध्यान से सीखना है। क्या करना है, फिर से वही फॉर्मूला, देखो यहाँ कितना टोटल फाइव लाख और ये कितना है सेवन सिक्सटी, कितना चेंज हुआ फिर से एब्सोल्यूट चेंज कितना two lakh sixty thousand, two lakh sixty thousand ऊपर फाइव लाख नीचे इंटू हंड्रेड, खत्म हो गई बात। बोलो हाँ, बोलो हाँ, समझ आ रहा है। चले जी नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। फिर क्या देखो, फिर से हमने क्या किया, ये देखो ये कितना है थ्री सिक्सटी और ये कितना है फाइव सिक्सटी, डिफरेंस कितना टू लाख का, टू लाख ऊपर थ्री लाख सिक्सटी नीचे, ये आ गई percentage. Forty forty no changes, dash डल गया। नेक्स्ट क्या है वन ट्वेंटी दे रखा है, देखो ये, ये कितना है वन ट्वेंटी और ये कितना है एटी, यानी ट्रेड रिसीवेबल्स मेरे एटी थाउजेंड से कितने हो गए वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, यानी फोर्टी थाउजेंड के बढ़ गए, यानी एब्सोल्यूट चेंज कितना हुआ फोर्टी थाउजेंड का, तो यानी कितना हो गया फिफ्टी परसेंट। ऑब्वियस ही बात है, ये तो कर ही सकते हो। अब देखें यहाँ पे बीस था, ये कितना हो गया कैश एंड कैश इक्विवेलेंट कितना था ट्वेंटी से फोर्टी हो गया, तो ट्वेंटी थाउजेंड का चेंज हो गया हंड्रेड परसेंट हो गया। अब, अब देखो एक फॉर्मूला बहुत बेस्ट है, क्या करना है, ये जो टोटल यहाँ पर आया था ना, ये वाला जो टोटल था वो भी टोटल सेम आएगा, आएगा ऊपर ही बैलेंस शीट का, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है ना। Equity and liabilities equal to क्या होंगी, एसेट्स के बराबर होंगी। तो यहाँ पर आपने जो कैलकुलेशन करने में टाइम दोबारा खर्च नहीं करना है, टाइम खोटी नहीं करना है, क्योंकि फटाक से क्वेश्चन निकालना है। ऑब्वियस सी बात है, जब ये फाइव लाख ऊपर है और यहाँ भी फाइव लाख है, ये कितना है सेवन सिक्सटी, ये भी सेवन सिक्सटी, तो डिफरेंस तो ये भी टू सिक्सटी और ये भी टू सिक्सटी, तो आंसर परसेंटेज तो वैसे ही उतना ही आएगा। खत्म। बोलो नहीं समझ आया? बोलो हाँ। कंपैरेटिव बैलेंस शीट इतनी आसान तरीके से समझ सकते हैं आप, बहुत आसान है, कुछ नहीं है, सिर्फ क्या पता करना है एब्सोल्यूट चेंज। क्या formula, absolute change. Absolute change कितना हुआ, एक लाख का, एक लाख को ऊपर रखा, बेस ईयर यानी लास्ट ईयर जो था उसको नीचे इंटू हंड्रेड का था। बोलो नहीं समझ में आया? बोलो हाँ। चलिए ठीक है, thank you.